नमस्कार दोस्तों, स्वागत है shomus biology के और एक video में। और इस video में हम बात करेंगे Parkinson's disease के बारे में। तो Parkinson's disease क्या है, Parkinson's disease की treatment क्या होगा, Parkinson's disease के symptoms क्या है और Parkinson's disease को कैसे पहचाना जाता है, उसके डिटेल्स, क्यों Parkinson's disease होता है एंड कैसे हम इसको कंट्रोल कर सकते हैं, सारी चीज़ के बारे में आज डिस्कस करेंगे। क्योंकि Parkinson's disease is going strong and basically ये disease बहुत पुरानी है, यहाँ पर इंडिया में पहले भी होता था, मगर अभी लोगों की uh, इस disease के बारे में जानने की जो इच्छा वो बढ़ चुका है, क्योंकि नॉर्मली एक मिलियन से ज़्यादा केसेस हर साल इंडिया में Parkinson's disease में होता है। तो Parkinson's disease क्या है, बहुत सिंपल सी टर्म में मैं आपको समझाऊंगा। This is a brain disorder, मतलब ब्रेन की एक प्रॉब्लम जिससे कि ब्रेन, ब्रेन की जो हिस्सा जो बॉडी के movement को कंट्रोल करता है उसमें प्रॉब्लम होता है। उस, वो जो हिस्सा ब्रेन का जो बॉडी के movement को कंट्रोल करता है वो मर जाता है, वो डेड हो जाता है। उसके वजह से unintended uncontrollable movement of muscle होता है और एज के साथ साथ, बढ़ती उम्र के साथ साथ ये होता है। जनरली आफ्टर सिक्सटी अगर Parkinson's disease स्टार्ट होता है, धीरे धीरे इसका स्टेजेस है, पाँच छः डिफरेंट स्टेजेस, और स्टेजेस में से जाते जाते धीरे धीरे पहले तो स्टार्ट होता है एक tremor से, मतलब ऐसे एक हाथ या फिर एक पा एक उंगली ऐसे स्टार्ट होता है जहाँ पर tremor अनकंट्रोल movement, और धीरे धीरे होते होते क्या होगा, वो movement जो है सिर्फ एक जगह से बॉडी के अलग अलग हिस्से में डिस्ट्रीब्यूट करेगा, अलग अलग मसल्स में डिस्ट्रीब्यूट करेगा और मसल की पॉस्चर वीक हो जाएगा क्योंकि बॉडी मसल स्टीफनेस हो जाएगा और मसल का कंट्रोल करना खुद के लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा। और धीरे धीरे मसल कंट्रोल अगर मुश्किल हो जाए तो ऑब्वियसली लोकोमोशन, मतलब उस इंसान को चलने फिरने में दिक्कतें आएंगी और उनको जो है व्हीलचेयर में जाना पड़ेगा। और at the end of the life, at the end of the stage of Parkinson's disease, उनको वो उठ भी नहीं सकेंगे, बैठ भी नहीं सकेंगे, कुछ कर भी नहीं सकेंगे। वो जो movement और लोकोमोशन जो क्राइटेरिया होता है, ब्रेन से कंट्रोल होता है, वो सारी चीज़ चला जाएगा। तो ये होता है Parkinson's disease. तो बेसिकली Parkinson's disease एक ग्रेजुअली ट्रांसफॉर्मिंग disease है, जहां से जो मोशन कंट्रोल होता है बॉडी के वो प्रॉब्लम स्टार्ट होता है और धीरे धीरे प्रॉब्लम स्टार्ट होते होते वो एक जगह से लेकर एक हाथ या फिर एक पैर से लेकर स्टार्ट होते होते वो अनकंट्रोलेबली और मसल स्टीफनेस पूरा बॉडी में फैल जाता है, राइट। तो बहुत से लोगों ने Parkinson's disease, अल्जाइमर्स disease को एक साथ मिलाकर बोलते हैं, टोटली अलग disease है। अल्जाइमर्स तो है वो neurodegenerative disease है, भूलने की बीमारी एंड ऑल, उसके बारे में अलग video हम बात करेंगे। मगर Parkinson's में यहाँ पर क्या होता है, कुछ कुछ न्यूरॉन्स ब्रेन की कुछ जो जगह है स्पेसिफिक, उस जगह की न्यूरॉन्स मर जाता है और वो नया न्यूरॉन फॉर्म नहीं करता। क्योंकि बात ये होता है जो न्यूरॉन होते हैं हमारे, वो न्यूरॉन सेल डिवाइड नहीं करता। बॉडी के बाकी का जो सेल्स है वो डिवाइड करता है और भी सेल्स तैयार करता है, मगर न्यूरॉन जो है वो डिवाइड नहीं होता है। अलग कुछ सेल्स है जो डिवाइड नहीं हो सकता, न्यूरॉन उनमें से एक सेल है जो डिवाइड नहीं करता। जैसा जितना हमारे ब्रेन में न्यूरॉन्स है मौजूद, एकदम बचपन से लेकर एंड तक वही रहेंगे। तो after some years like 40 50 years 60 years कोई जी लिया तो उस न्यूरॉन धीरे धीरे जब अगर मरने लगे, और स्पेसिफिकली उस जगह का न्यूरॉन ब्रेन का जो जो कोऑर्डिनेट करता है मसल मसल coordination movement, तब जाके ये प्रॉब्लम होता है। तो चलिए अब बात करते हैं कि Parkinsons disease क्यों होता है, इसका रीजन क्या है। देखो, स्ट्रेट अहेड और स्ट्रेट फॉरवर्ड तो कोई आंसर है नहीं, क्योंकि साइंटिस्ट अभी लगे हुए हैं कि Parkinsons disease की एग्जैक्ट कॉज क्या है ये जानने के लिए। मगर हमें ये पता जरूर चला है कि Parkinsons disease जब होता है जिनमें, उनमें उनके शरीर में डोपामिन की मात्रा कम पाए जाते हैं। डोपामिन कहाँ से प्रोड्यूस होता है? ब्रेन में प्रोड्यूस होता है। तो यहाँ पर मेरे पास एक स्ट्रक्चर ऑफ ब्रेन है, यहाँ पर बहुत सिंपल सा मॉडल, और इसमें मैं आपको दिखा देता हूँ, इसको मैं खोल के आपको दिखाता हूँ, चलो इसको सेपरेट कर लें। तो यहाँ पर एक चीज़ आप देख लो, ये जो स्ट्रक्चर आप देख रहे हो, यहाँ पर एक पर्टिकुलर एरिया होता है जिसको हम बेजल गैंग्लिया बोलते हैं, ठीक है, ब्रेन के हिस्सा बेजल गैंग्लिया। वो जो बेजल गैंग्लिया होता है, बेजल गैंग्लिया में कुछ न्यूरॉन्स है और वही जगह है बेसिकली जो बॉडी की movement को कंट्रोल करता है, ठीक है। तो बॉडी की movement कंट्रोल करने वाले रीजन है बेजल गैंग्लिया, क्योंकि वहां से डोपामिन जो है तैयार होता है। तो डोपामिन एक केमिकल फैक्टर है जो चाहिए होता है हमें normally day to day muscle movement और बॉडी के जॉइंट मूवमेंट्स ये सब करने के लिए। और डोपामिन की मात्रा जब कम, क्योंकि यहाँ पर जब भी बेजल गैंग्लिया के न्यूरॉन्स वो मर जाने लगता है, वो फेड ऑफ मतलब वो डाई हो जाता है, मर जाता है, उसके बाद क्या होगा, बॉडी में डोपामिन के अमाउंट ड्रॉप हो जाएगा। डोपामिन के अमाउंट ड्रॉप होने पर एक कैस्केड ऑफ सिग्नलिंग, अलग अलग सिग्नलिंग अलग अलग सेल्स में होता है, जिससे कि जो coordination है वो बंद हो जाता है। तो सिर्फ डोपामिन ही नहीं, और एक हार्मोन है बहुत इंपॉर्टेंट जो जिसको हम नॉरएपिनेफ्रिन बोलते हैं, जो हार्मोन हार्ट रेट को कंट्रोल करना, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में मदद करता है। तो ये नॉरएपिनेफ्रिन हार्मोन के अमाउंट में भी गिरावट आता है जब Parkinsons disease होता है। तो Parkinsons disease जिस लोगों में है उनमें डोपामिन और नॉरएपिनेफ्रिन के मात्रा कम पाए जाते हैं, तो ये हमें पता है। मगर एग्जैक्टली क्यों ये चीज़ कम हो गया, क्यों यहाँ का बेजल गैंग्लिया जो एरिया है ब्रेन के अंदर, वहाँ का जो न्यूरॉन्स है वो क्यों धीरे धीरे मरने लगता है आफ्टर अ सर्टेन एज, जो मरना नहीं चाहिए, हर एक में तो नहीं हो रहा है, कुछ लोग में हो रहा है, तो क्यों एग्जैक्टली हो रहा है हमें एग्जैक्टली पता नहीं है। मगर जेनेटिक्स का एक बहुत बड़ा रोल इसमें ज़रूर है, हेरिडिटी का एक बहुत बड़ा रोल इसमें ज़रूर है। तो पाया जाता है कि किस एक, एक फैमिली हिस्ट्री में अगर पार्किंसंस है तो उनको पार्किंसंस होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं आफ्टर the age of 60। तो ये पाया गया कि आफ्टर the age of 60 अगर किसी को पार्किंसंस हो रहा है तो वो बंदा नॉर्मली 10 से 20 साल वैसे ही जी सकता है, मगर with the progressive stages of Parkinson's disease. कहते हैं कि Parkinsons disease के symptoms क्या है, मैं तो पहले भी बताया आपको। स्टार्ट होता है tremor से, मतलब एक हाथ या फिर एक पैर में ऐसे अनशेक शेकी movement, अनवॉलेंटरी movement, tremor से ये स्टार्ट होता है, धीरे धीरे प्रोग्रेस करने लगता है। तो यहाँ पर हमने जब बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं कि मसल coordination movement की प्रॉब्लम्स के symptoms. इसके अलावा भी कुछ कुछ प्रॉब्लम्स और रहते हैं। मसल movement तो ब्लॉक होगा, स्लोनेस ऑफ movement होगा, कंजेशन होगा मसल में, वो तो है ही। उसके अलावा भी देखो आपको एक मेंटल प्रॉब्लम भी आता है, जैसे कि एक इमोशनल इंबैलेंस रहता है लोगों में, और डिप्रेस रहते हैं वो लोग, इसलिए एंटी डिप्रेसेंट से हम उनको treatment करना पड़ता है। उसके अलावा भी यूरिनरी रिटेंशन में कुछ कुछ प्रॉब्लम होगा, क्योंकि वहाँ पे भी मसल इन्वॉल्व है। यूरिनरी रिटेंशन एक प्रॉब्लम जो मसल ठीक से काम नहीं करेगा, उसी हिसाब से कॉन्स्टिपेशन भी हो सकता है, क्योंकि वहाँ पर भी आ, मसल की इन्वॉल्वमेंट होता है। तो जहाँ जहाँ पर मसल की इन्वॉल्वमेंट वो ठीक से काम नहीं करेगा, जैसे कि कॉन्स्टिपेशन हो गया, यूरिनरी ट्रैक्ट का कुछ कुछ प्रॉब्लम हो गया, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो सकता है, ज़्यादा देर यूरिन को रिटेन करने के लिए वहाँ पर एसिडिक यूरिन के से भी प्रॉब्लम हो सकता है, स्किन में कुछ कुछ प्रॉब्लम। तो ये सारी चीज़ें लिंक्ड है विथ Parkinson's disease. स्टेज वन में tremor रहेगा, हाथ या पैर में धीरे धीरे वो मूव मूव करेगा अलग अलग जगह पर बॉडी की। अनकंट्रोलेबल movement पहले होगा, उसके बाद कंट्रोल धीरे धीरे नियंत्रण जो होगा ऑर्गेन्स के ऊपर, ये मसल जो movement हम कर रहे हैं ऐसे, ये सारे नियंत्रण धीरे धीरे चले जाने लगेगा। और धीरे धीरे ये स्टेज प्रोग्रेस होते होते स्टेज टू, फिर भी बॉडी के पॉस्चर जो है उसमें प्रॉब्लम हो जाएगा, क्योंकि बॉडी बेंड होने लगेगा, डिफरेंट मसल्स काम नहीं करेंगे, स्टीफ होने लगेगा मसल्स, तो उसके वजह से बॉडी पॉस्चर स्टेज टू में बदलेगा। स्टेज थ्री में क्या होगा, बॉडी पॉस्चर इतना बदल जाएगा कि आपको स्क्रैच की जरूरत पड़ेगी चल फिरने के लिए, डिफिकल्टीज होगी चल फिरने के लिए। बाद जब स्टेज फोर आ जाएगा तब आपका जो मसल movement के कंट्रोल है वो ऑलमोस्ट ना के बराबर हो जाएगा। तो obviously you will need a proper care, आप अकेले जी नहीं पाओगे, आपको किसी की सहारे की जरूरत पड़ेगी हर to do day to day life things. उसके बाद स्टेज फाइव जब automatically you know you will be totally bedridden, आप उसके अलावा कुछ नहीं कर पाओगे, कोई भी मसल बॉडी का ऐसा जनरल नहीं होगा जिसको आप यूज मॉडिफाई कर पाओगे। ये सारे symptoms. अब कुछ लोग पूछते हैं कि ये जो Parkinson's disease है इसमें भी लोग क्या भूल सकते हैं, मेमोरी लॉस हो सकता है? आंसर ये है कि हाँ हो सकता है, मगर ये नॉर्मली मेमोरी लॉस की प्रॉब्लम है नहीं, वो अलग disease है, वो अलग disease जो मेमोरी प्रॉब्लम, मेमोरी लॉस होता है वो अल्जाइमर्स डिजीज कहलाते हैं, उसके बारे में डिटेल में अलग वीडियो में हम बात करेंगे। और यहाँ पर ये, ये एक बॉडी coordination फेलियर की disease है, मगर इसमें भी आफ्टर देखो साठ साल के बाद किसी को पार्किंसंस हो रहा है तो फिर से दस पंद्रह साल के बाद स्टेज फोर स्टेज फाइव में जा रहे हो, तो वहां पर जाने के बाद मेमोरी लॉस होना कोई बड़ी बात नहीं है, वहां पर हो ही सकता है ये, तो ये भी यहाँ पर हो सकता है। और, और जो सबसे बड़ी दिक्कतें हो सकता है symptoms, जो कि जो वॉलेंटरी मसल है उसको तो कंट्रोल करना हाथ से बाहर होगा, इनवॉलेंटरी मसल्स जो है, मतलब जो हम खुद ब खुद कंट्रोल नहीं करते हैं, कुछ कुछ ऐसे मसल्स बॉडी में है जो खुद ब खुद अपने आप ऑटोमेटिक कंट्रोल होता है, उसमें भी जो नियंत्रण जब खोने लगेगा तब जाके प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि one of that kind of muscle body के अंदर है, हम वॉलेंटरी कंट्रोल करते हैं, जैसे कि डायफ्राम हो गया, ये हो गया, जिससे हम सांस ले सकते हैं। तो ऐसे में अगर हम उसको कंट्रोल नहीं कर पाएंगे तो सांस लेना भी दिक्कतें हो जाएगा, उसके वजह से लोग मर जा सक-, मर सकते हैं। तो this is all about the Parkinson's disease symptoms. तो अभी बात कर लेते हैं Parkinson's disease की treatment के बारे में। What is the treatment for Parkinson's disease? Parkinson disease treatment जो भी है, मतलब ये कंप्लीट क्योर इसका है नहीं, तो कंप्लीट इलाज है नहीं। किसी को Parkinson's disease हो, हो रहा है तो आ, उसको कंट्रोल करने के लिए हम मेडिसिन दे सकते हैं जिससे कि सिम्टोमेटिक रिलीफ मिले, मगर उससे कंप्लीट क्योर कभी नहीं होगा क्योंकि कंप्लीट क्योर पॉसिबल नहीं है। न्यूरोडिजेनरेटिव कोई disease जहां पर न्यूरॉन्स मर रहा है उसको ठीक करने की इलाज हमारे पास अभी तक है नहीं, रिसर्च चल रहा है बहुत सालों से। अभी बात यह होता है कि यहाँ पर देखो कौन सी कौन सी मेडिकेशन हम ले सकते हैं। जो tremor है, मतलब अनकंट्रोलेबल movement, इनवॉल्यूंटरी movement जो हो रहा है, उसके लिए हमें एंटी tremor मेडिकेशन हम ले सकते हैं। दूसरी बात है uh, जो movement में प्रॉब्लम हो रहा है, मतलब देखो कि डोपामीन का लेवल बॉडी में ड्रॉप हो रहा है, डोपामीन ड्रॉप होने पर जो प्रॉब्लम्स आ रहे हैं उसके लिए हम डोपामीन सप्लीमेंट ले सकते हैं बाहर से, जिससे बॉडी में डोपामीन के अमाउंट में थोड़ा इंक्रीमेंट आए, जिससे कि डोपामीन के ना होने पर जो symptoms है उसको हम रिलीव कर पाए। तो ये डोपामीन सप्लीमेंट हो सकता है, tremor एंटी tremor मेडिकेशंस हो सकते हैं, और उसके साथ साथ आ, कुछ ट्रैंकुलाइजर्स जिससे कि इंसान यहाँ पर सो पाए, एंटी डिप्रेसेंट्स हम दे सकते हैं, और उसके साथ साथ मसल कंट्रोल का जो एजेंट एंटी डिप्रेसेंट्स ही यहाँ पर काम करेगा, और ये सारे के सारे जो है न्यूरल जो नेटवर्क्स है उसको ठीक रखने के लिए कुछ सप्लीमेंट्स, ये सारी चीज़ें दे सकते हैं। इसके अलावा कुछ हमारे पास देने के लिए है नहीं अभी तक, मगर इससे ही जो है सिम्टोमेटिक एक रिलीफ मिलेगा। तो अगर अर्ली ऑनसेट पे स्टेज वन स्टेज टू पे डिटेक्ट हो जाए, और डिटेक्ट होता भी है क्योंकि यहाँ पर जब tremor स्टार्ट हो जाता है तो लोग को चेक करना पड़ता है कि क्यों हो रहा है, क्या हो रहा है। तो चेक करने के बाद जो मेडिकेशन स्टार्ट हो जाएगा स्टेज वन स्टेज टू से, तो नॉर्मली आफ्टर सिक्सटी ईयर्स किसी को ये हो रहा है तो उसको उनको दस से पंद्रह बीस साल तक लाइफ आसानी से हो सकता है, अगर एवरीथिंग is supportive care उनको दिया गया तो। सपोर्टिव केयर का एक बहुत बड़ा रोल है, इसलिए बहुत सारे सपोर्टिव इंस्टीट्यूट्स हैं Parkinson's पेशेंट्स के लिए जहाँ पर वो जाते हैं और रेगुलर वो इन्वॉल्व रहते हैं डिफरेंट कामों में, तो बहुत इंपॉर्टेंट रहता है ये सारी चीज़। So that is all about Parkinson's disease, Parkinson's disease uh, treatment, Parkinson's disease cure and all these things. If you like this video, please hit the like button, subscribe to this channel to get more videos like that in future, and definitely share this video with your friends and colleagues so that they get to know about it.